सो now reliance power और काफ़ी दिनों से एक अच्छी खासी तेजी हमको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है, लेकिन क्या ये रनअप जो है और क्यों हो रहा है इसको जरा समझना जरूरी है कि क्या ये रनअप सस्टेनेबिलिटी ला रहा है या नहीं ला रहा है, या फिर ये सिर्फ एक धोखा है और बाद में ये अभी गिरने वाला है और गिर जाएगा तो एक ही जगह ठहर जाएगा। तो ये सारे सवाल हैं जिनके जवाब मिलना ज़रूरी है और इनको समझना यहाँ पर ऐसे हम समझेंगे कि जो पावर सेक्टर में जो तेजी हो रही है, जैसे कि आप अडानी पावर देख लो, आप जेपी पावर देख लीजिए जो कि रिलायंस पावर के साथ साथ चलता है, मतलब चलता मतलब यहाँ पर प्राइस जो है वो दोनों के आसपास ही है। जैसे ये सोलह रुपए का है तो वो आठ रुपए का है, अंतर है, लेकिन फिर भी दोनों कंपनियों की कंडीशन जो है वो डेप्ट पर ही थी और डेप्ट में जेपी पावर कैसे अच्छा कर रहा है ये हमें समझना जरूरी है। क्या Rpower भी वही कर रहा है तो ही यहाँ पर जो है आप इसमें पोजीशन बनाओ, अदरवाइज यहाँ पर जो है ये तेजी ना ऐसी दिखती रहेंगी इधर उधर, उन पर बिलीव करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। तो चलिए हम यही समझते हैं कि क्या हुआ है इन कंपनियों में और Rpower क्या ऐसा कर रही है तो ही मार्केट यहाँ पर फोकस करेगा, अदरवाइज ये फोकस बेकार है। तो रिलायंस पावर यहाँ पर सिर्फ रिलायंस पावर के अंदर तेजी नहीं है, पूरे एडीएजी ग्रुप के अंदर हमको तेजी देखने को मिल रही है। आप रिलायंस इंफ्रा देख लो, आप आर कैपिटल देख लो, आप आर कम्युनिकेशन देख लीजिए, तीनों शेयर्स जो बाकी हैं उनमें बढ़त देखने को मिली है। लेकिन अगर आप एडीएजी के ग्रुप पर ध्यान देते हैं और आपको शेयर्स इनके पसंद आते हैं तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सिर्फ इस कंपनी के अंदर दो ही शेयर्स जो हैं वो काम के हैं, अदरवाइज बाकी सब बेकार है। उनमें अगर पैसा लग गया तो फंस गया, मतलब ये समझिए। तो अभी आप देखिए रिलायंस इंफ्रा में एक यहाँ पर जो है, अगर आप रिलायंस इंफ्रा देखोगे तो आपको एडीएजी ग्रुप का एक हीरा मिलेगा कि भैया एक रिलायंस इंफ्रा ही है जो कि खींच रहा है एडीएजी ग्रुप को। बाकी आर कैपिटल का बिजनेस जा चुका है, कम्युनिकेशन का भी बिजनेस जा चुका है, तो फिर ये सिर्फ स्टॉक लिस्टेड है बस और कुछ नहीं है। बाकी आपका Rpower है, तो ये दो ही कंपनियां हैं, रिलायंस इंफ्रा और Rpower, ये दो ही एडीएजी ग्रुप में ये शान बनी हुई है, बाकी सब बेकार है। तो अभी अगर आप Rpower का वॉल्यूम देखोगे तो 10 करोड़ से एबव का वॉल्यूम हो चुका है, 10 करोड़ से ज्यादा का वॉल्यूम हो चुका है और ये अपने आप में ही एक बड़ी बात है, एक अच्छी बात है। अब जरा समझते हैं तो सारी चीजें जो है वो आपके क्वार्टरली रिजल्ट में छुपी हुई हैं, आप अगर देखोगे ना तो पता चल जाएगा। ये देखिए आप यहाँ पर गौर करिए, ये है आपका जून 2021 का और ये रहा आपका जून 2022 का, जो कि अभी का क्वार्टर है। जरा आप देखिए कि क्या क्वार्टर ऑन क्वार्टर में आपको एक अच्छा बढ़त देखने को मिल रहा है। तो आपको 2014 करोड़ से बढ़कर नेट सेल दो करोड़ रुपए की आती हुई दिख रही है। और अगर आप एक्सपेंसेस देखिए तो उसमें यहाँ पर जो है बढ़त आती हुई दिख रही है, यानी कि ईयर ऑन ईयर क्वार्टर पर अगर हम देखें तो नेट सेल में भी थोड़ी सी बढ़त है, थोड़ी सी, लेकिन आपका जो एक्सपेंसेस है, जो खर्चे हैं, वो भी बढ़ते हुए नजर आए, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कमी देखने को मिली है। 914 करोड़ से घटकर सात सौ छिहत्तर करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है और इसी वजह से मार्जिन भी कमज़ोर पड़े और मार्केट मार्केट जो है वो मार्जिन पर बहुत ध्यान देता है। तो ओपीएम परसेंट जो है क्वार्टरली 45 परसेंट से घटकर आपका 38 परसेंट रह गया है year on year quarter basis पर। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर आप पूछोगे तो बहुत ही खराब प्रदर्शन जो है वो आर पावर ने कर कर दिखाया। इवन अगर आप ये भी देख लीजिए 12 करोड़ का प्रॉफिट था और यहाँ पर अब आया है इस क्वार्टर में इकहत्तर करोड़ का घाटा। अब यही आप क्वार्टरली देख लो तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बहुत ही खराब रिजल्ट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखो तो यहाँ पर 1846 करोड़ से नेट सेल बढ़कर दो करोड़। और यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर खर्चे जो 1600 करोड़ का खर्चा हमको दिखा था मार्च में, वो घटकर बारह करोड़ का निकल के आया। 1287 करोड़ रुपीस का ही खर्चा हमें देखने को मिला है। तो खर्चे में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कमी है और नेट सेल में उछाल है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर तो अच्छे रिजल्ट है, लेकिन year on year quarter basis पर अच्छे नहीं है। सबसे अच्छी बात यह है इस क्वार्टर में, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, कि आपका मार्जिन टेन परसेंट से बढ़कर 38 परसेंट पर पहुंच गया है। ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि अब तक के इतिहास में आर पावर ने डिप खाई है तो सिर्फ और सिर्फ मार्च 2022 के क्वार्टर में हम डिप देखने को मिली है। 10 परसेंट ही ऑपरेटिंग मार्जिन रह गए थे, अभी तक ऐसा देखने को नहीं मिला था। लेकिन अब जो है इस क्वार्टर, जो अभी लेटेस्ट क्वार्टर है क्यू वन में, उसमें 38 परसेंट पर मार्जिन पहुंच गए हैं। ये एक अच्छी बात है। और घाटा भी जो है 555 करोड़ से घटकर इकहत्तर करोड़ का ही पहुंच गया है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर अच्छे रिजल्ट है, लेकिन आप ध्यान रखिए मार्केट देखता है ईयर ऑन ईयर क्वार्टर, और यहाँ पर ईयर ऑन ईयर क्वार्टर ना बिल्कुल भी अच्छे रिजल्ट नहीं है। तो होप जो है ना, जो मार्केट बना रहा है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बना रहे कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर हालत सुधरी है तो नेक्स्ट क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट आने की संभावना है और यहाँ पर कंपनी थोड़ी सी सुधरती हुई नजर आएगी लाइक जेपी पावर। और इसी वजह से मार्केट में यहाँ पर आर पावर में तेजी हमको देखने को मिल रही है। इवन यहाँ पर सस्ता स्टॉक है पावर का, तो यहाँ पर ट्रेडिंग करना यहाँ पर जो है आसान रहता है। लेकिन अगर हम बात करें अदानी पावर की और यहाँ पर जेपी पावर की और यहाँ पर बात करें अगर जेएसडब्ल्यू एनर्जी की, तो इन तीनों कंपनी में ऐसा क्या था जो इस कंपनी में नहीं है? आर पावर की बात कर रहा हूँ, आर पावर में ऐसा क्या नहीं है जो कि इन कंपनी के पास है। तो देखिए इनका मार्जिन लगातार बढ़ रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भयंकर, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बहुत अच्छा है और यहाँ पर नेट सेल में भारी भरकम जंप देखने को मिल रहा है। इवन यहाँ पर जेपी पावर की हालत सुधरती हुई नजर आ रही है। और जैसा कि मैंने बताया ना कि आर पावर जेपी पावर दोनों की एक कंडीशन थी, लेकिन जेपी पावर इस वक्त आगे जाता हुआ दिख रहा है आर पावर से। तो आर पावर अगर आप कहें तो होप के बेस पर ही ये चल रहा है, फंडामेंटल बेस तो बिल्कुल ही बेकार है। तो अगर आपने आर पावर का ये क्वार्टरली रिजल्ट का जो सारी चीज़ें जो मैंने बताई, मार्जिन से लेकर नेट सेल और नेट प्रॉफिट तक, अगर आपने समझ गए होंगे तो आप क्वेश्चन करेंगे कि आर पावर की जगह कौन सा शेयर है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा जेपी पावर। अपनी खुद रिसर्च भी थोड़ा सा कर लीजिए जेपी पावर के ऊपर, और यहाँ पर आपको बेहतर दिखेगा reliance power से कई मायने में जेपी पावर हो सकेगा तो मैं एक कंपैरिजन भी करके दिखा दूंगा, लेकिन जेपी पावर वाकई में एक अच्छा फंडामेंटल स्टॉक हो चुका है जो कि सस्ते रेट में भी मिल रहा है, कोई कमी नहीं है उस कंपनी के अंदर। डेट भी लगातार कम होता जा रहा है, आर पावर में वो चीज़ देखने को नहीं मिल रही है, तो आर पावर तो ना रहेगा, नो, सिर्फ होप बेस्ड ही ये स्टॉक चल रहा है। होप के लेकर अगर आप इसे लेना चाहते तो आप ले सकते हैं। अभी कंडीशन कोई भी ठीक होती हुई दिख नहीं रही है, सिर्फ एक ही क्वार्टर तो सही हुआ है, एटलीस्ट दो से तीन क्वार्टर तो देखना ही पड़ेगा, तब जाके हम कह सकते हैं कि हाँ भैया आर पावर में दमखम आ चुका है। तो उम्मीद है आपको मेरी बात अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।